आप जहां भी बैठते खड़े होते और जो भी छूते हैं उसमें यादाश्ट होती है और हर समय आदान प्रदान होता है तो ये एक सचेत प्रक्रिया होनी चाहिए अगर वो मजबूरी भरी प्रक्रिया है फिर आपको उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी ऐसा नहीं है कि ये पाप है वो पाप है सवाल ये है कि जीवन में आपकी प्राथमिक्ता क्या है सद्गुरू कोई व्यक्ति एक रिष्टे में किसी के लिए समर्पित कैसे रह सकता है क्या यह स्वभाविक है कि किसी से प्यार करते हुए भी दूसरों के प्रति sexual attraction हो इसका सही तरीका क्या है या इसे कैसे समघ्णा जाना चाहिए देखीे, एक मांसिक समघ्रता होती है एक भावनात्मक समघ्रता होती है लिकिन एक शारिरिक समघ्रता भी होती है समग्रता का मतलब नेतिकता नहीं है समग्रता का मतलब है कि आप एक ऐसी स्थिती बनाए जो आपके लिए सबसे ज़्यादा कारगर हो तो जब हम समग्रता कहते हैं मान लीजे मैं कहूँ मेरे शरीर में एक समग्रता है इसका मतलब है कि ये मजबूत और बहुत सारी चीजों से रक्षा करती है, है न? इसका ये मतलब नहीं कि मैं नैतिक रूप से किसी चीज में आठका हुआ हूँ तो मैं ये कह रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप समगरता शब्द को उस संदर्ब में समझें हम समगरता की बात इस जीवन की मजबूती के संदर्ब में कर रहे हैं तो अगर ये बात है, क्या ये सच है? क्या आपको याद है कि आपकी पर-पर-पर-पर दादी दस पीडियों पहले कैसी दिखती थी? क्या आपको याद है? नहीं, मगर आपकी नाक उन से मिलती है? हाँ या ना? शरीर याद रखता है, है ना? शरीर दस लाख साल पहले के आपके पूरवजों को याद रखता है, हाँ या ना? तो आप जिसे मेरे शरीर कहते हैं, वो यादाश्ट का एक धेर है, हाँ या ना? मेमरी है या नहीं? देखिए, अब आप निपाल से शिलॉंग आए, आपने बहुत सारा मेगाले का खाना खाया, आपके नैन नक्ष नहीं बदलेंगे, क्योंकि आपका शरीर याद रखता है, कि आपकी जनेटिक्स क्या है, चाहे कुछ भी हो, या आप मान लीजिए, गाय का भोजन या कुट्टे का भोजन खाना शुरू कर देते हैं, आपका शरीर कन्फ्यूज होकर कुट्टा या गाय नहीं बन जाएगा, क्योंकि इसमें विकास संबंदी यादाश्ट है, आप चाहे जो भी करें, ये कभी कन्फ्यूज नहीं होता, है न? आप सोचने लग जाएं मैं एक कुट्टा हूँ और उसकी तरह भोजने लगें, फिर भी शरीर नहीं बदलेगा, हाई या नहीं? मन से आप कर सकते हैं, पर शरीर में यादाश्ट बहुत गहराई में होती है, तो ये पूरा शरीर जो आपके पास है, मुख्य रूप से मेमरी की एक समगरता है, अगर ये मेमरी की समगरता को खो देता है, तो आप देखेंगे कि ये कई सारी चीजों के प्रती नाजुक हो जाएगा, अब शरीर की प्रकृती ऐसी है, कि कुछ भी जो आप एक खास तरकी भागेदारी के साथ छूते हैं, स्वाभाविक रूप से उस मेमरी को स्टोर कर लेगा, मानसिक तोर पर नहीं, शारीरिक रूप से वो उस मेमरी को स्टोर कर लेगा, परमपरिक रूप से इस संस्कृती में हम इसे रुनान बंधा कहते हैं, आपने ऐसे शब्द के बारे में सुनाएं, रुनान बंध, इसका मतलब है शारीरिक मेमरी जो आप इकठा करते हैं, लोग क्यों आप लोगों के साथ ये देखेंगे, मान लीजिए अपने घर में वो जाकर उसी जगा बैठते हैं, ये आम तोर पर बुड़े लोगों के साथ आप देखेंगे, आपका कुटा वो आता है, अगर वो यहां बैठना चाहता है, तो वो इससे सूंगेगा, उससे सूंगेगा, उससे सूंगेगा, और बहुत खोजबीन के बाद, वो उस एक जगा पर बैड़ जाएगा, अगली बार आप उसे कहीं भगा दें वो आएगा, वो जाकर उसी जगा बैठ जाएगा क्योंकि एक मेमरी है आजकल फोरेंसिक उपकरण है जिसमें आप अभी यहां बैठे हुएं आप चले गए दो, तीन, आठ घंटे बाद अगर वो आएं, कुटे के साथ नहीं कुटा आसानी से यह कर सकता है मगर फोरेंसिक उपकरण के साथ हम यहां आते हैं और बस इस कुरसी को चेक करते हैं और हम जान जाते हैं कि आप ही यहां बैठे हुए थे, कोई और नहीं तो यादाश्थ होती है आप जहां भी बैठते, खड़े होते और जो भी चूते हैं उसमें यादाश्थ होती है और हर समय आदान-प्रदान होता है आप नेपाल से आई हैं भारत में भी यह काफी हद तक है दक्षिन में बहुत मजबूती से है उत्तर में ये शायद कमजोर पड़ गया है हम लोग कभी किसी दूसरे व्यक्ति को नमक नहीं देते आप ये जानते हैं? यहां भी? अगर कोई आपको नमक देता है आप कहते हैं प्लीज उसे वहां रखतीजे क्योंकि कुछ चीजे हैं जो मेमरी को बाकी चीजों से बहतर संचारित करती है नमक, तिल, नीमू इसी तरह अगर आप देते हैं पारम पर एक लोग कहेंगे उसे वहां रखतों मैं ले लूँगा क्योंकि वो नहीं चाहते कि आपके साथ रुनानुबंध विक्सित हो अब भारत में अगर आप लोगों की पुरानी पीढ़ी को देखें अगर आप उनसे हाथ में लाना चाहें वो इस तरह करेंगे क्योंकि वो आपके साथ रुनानुबंध नहीं चाहते क्योंकि इसका मकसद आपके शरीर की मेमरी की समग्रिता को इस तरह रखना है कि वो दूसरी चीजों के प्रती समवेदन शीलना हो कि आप बहुत जुड़ा हुआ जीवन बन जाए अगर आप खुद को एक संभावना के लिए विक्सित करना चाहते हैं तो आपको यादाश्ट की समग्रता को बरकरार रखना होगा रुनानुबंद का मतलब यही है आप अपनी शारीरिक मेमरी को कम से कम रखते हैं शारीरिक संभंद ऐसी चीज है जिसमें बड़ी मात्रा में मेमरी एक से दूसरे में ली जाती है तो हमेशा इस समाज में नहीं बाकी हर कहीं हमेशा से लोगों ने उस मेमरी को कम से कम रखने के फायदे देखे अगर आप अगर आप उस मेमरी को बहुत जटिल बना दें तो आप देखेंगे कि आराम से होना कुछ समय बाद बहुत मुश्किल हो जाएगा सुख जरूर होगा, मगर आपके जीवन में कोई खुशी नहीं होगी आप, आप लोगों पर ध्यान दे सकते हैं, मेरी बात पर विश्वास मत कीजे आप लोगों को ध्यान से देखे, उन्हें सुख मिलेगा, वो हर समय खिल खिलाते रहेंगे मगर आप उन्हें गौर से देखिए, उनके अंदर कोई खुशी नहीं है, सहज़ता नहीं है क्योंकि सहज़ता ज्यादा मेमिरी की वज़े से चली जाएगी ऐसा सिर्फ सेक्शुयलिटी के साथ ही नहीं, कई और चीज़े हैं, जो आप इस तरह करते हैं अभी आप पश्चिमी समाजों में ये बहुत देखते हैं, जहां भी मैं जाता हूँ, खास कर अमेरिका में, लोग आएंगे, सद्गुरु मेरा हग कहा है मैं कहता हूँ, वो आपके साथ होगा, वो मेरे पास क्यों होगा ऐसा नहीं होता कि किसी खास पल आप किसी के करीब महसूस करते हैं, तो आप उन्हें गले लगाते हैं ऐसा है कि हर समय आपको लोगों को छूना है, क्योंकि आज के मनोवैग्यानिक इन चीज़ों का विशलेशन करके बता रहे हैं कि ऐसा इसलिए है क्योंकि बचपन में उनकी माओं और माता-पिता ने उन्हें परियाप्त नहीं चुआ जब वो बड़े हो जाते हैं, तो वो हर समय किसी न किसी को चूने के लिए तरस्ते रहते हैं इन सभी चीज़ों का व्यक्ति के जीवन पर बहुत असर पड़ता है कितना शारिरिक संपर्ख हुआ जब बच्चा पैदा हुआ ये तय करेगा कि वो बाद में कितने शारिरिक संपर्ख की चाह करेंगे और एक शिशू अपनी मा से कितनी मेमरी ग्रहन करता है उस समय क्योंकि जब तक एक बच्चा साड़े चार साल का नहीं हो जाता कई रूपों में उर्जा की द्रिष्टी से वो एक अलग जीव नहीं है वो अब भी मा के शरीर से जुड़ा है असल में अगर लोग प्रकृती के अनुसार चलें तो उस समय तक उन्हें मा का दूद पीना चाहिए और साड़े चार साल तक जुड़े रहना चाहिए प्राकृतिक रूप से ऐसा ही था तब उर्जा मच्योर नहीं होती उस समय अधिक से अधिक मेमरी जो आप अपनी मा से पाते हैं ये और भी बहतर होता है इसे मजबूत करने के लिए मगर एक बार बच्चा बाहर जाने लगता है और एक अलग इंसान बन जाता है जीवन खुद को व्यवस्थित करता है लोग मेरे पास आकर कहते हैं सद्गुरू क्या आप मेरी बेटी को आशिरवाद दे सकते हैं क्या आप मेरे बेटे को आशिरवाद दे सकते हैं सबसे पहले मैं पूछता हूँ क्या उम्र है अगर वो कहते हैं 15, 16, 18 ठीक है अगर वो 21 से उपर होते हैं मैं कहता हूँ नहीं, क्योंकि मेरा आपको आशिरवाद देना, आशिरवाद आपके बच्चे तक नहीं जाएगा, आप भावुक होकर सोच सकते हैं, वो मेरा बच्चा है, मगर जहां तक जीवन का संबंध है, वो पूरी तरह अलग हो चुका है, आम तोर पर जीवन के अवधी लगभग 84 साल या चंदरमा के 1008 चक्रों के बराबर मानी जाती है, चंदरमा के चक्र और हमारा शरीर सीधे सीधे जुड़े हैं, क्योंकि हमारी माओं के शरीर चंदरमा के चक्रों के तालमेल में थे, इसलिए हम पैदा हुए, वरना हम पैदा नहीं होते हैं, है ना, हलो, तो एक पूर्ण जीवन चंदरमा के 1008 चक्रों के बराबर माना जाता है, जिसे लगभग 83 से 84 साल मानते हैं, तो अगर कोई 84 पार कर लेता है, उसे एक पूर्ण जीवन माना जाता है, इसमें पहली तिमाही ही एक मातर समय हैं, जब वो अपने माबाप से जुड़ा होता है, उसके बाद बच्चे को आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि उर्जा की दृष्टी से आप उन दोनों जीवन को जोड़ नहीं सकते, तो उसी समय लालसा होती है, अगर आपने अपने अंदर ज़रूरी समगरता नहीं बनाई है, तो दूसरे शरीर की चाहब बढ़ जाती है, हाला कि हॉर्मोन्स का समय 15 से 20 के बीच सबसे ज्यादा होता है, किसी के साथ जुड़ने की चाहत 21 साल की उम्र के बाद बढ़ती है, क्योंकि अंजाने में आप एक सैटलाइट की तरह हैं, जो मेन मदर से दूर हो गया, आप मदर बोर्ड से अलग हो गया, अब आप किसी चीज से जुड़ना चाहते हैं, जब तक कि आपको थोड़ी समगरता ना मिल जाए, इसलिए 12 से 18 साल के बीच, शरीर को मजबूत करने के लिए बहुत साधना करनी चाहिए, ताकि आप बेता हाशा किसी चीज या किसी व्यक्ती से खुद को ना बांध लें, आपको जागरूकता में, अगर आप एक साथी बनाना चाहते हैं, तो ये एक सचेत प्रक्रिया होनी चाहिए, अगर वो मजबूरी में होने वाली प्रक्रिया है, फिर आपको उसकी कीमत चुकानी होगी, ये नैतिक्ता का सवाल नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये पाप है, वो पाप है, सवाल ये है कि जीवन में आपकी प्राथमिक्ता क्या है अगर आपकी प्राथमिक्ता इस जीवन को एक उच्च संभावना तक पहुँचाना है तो आपको जागरू को होना चाहिए अगर आप किसी तरह जीवन जी कर चले जाना चाहते हैं तो ठीक है धन्यवाद सद्गरू माफ कीज़े अगर मैंने आपको निराश किया आपने सब मेरे प्रशन का जवाब दिया सद्गरू उसके लिए बहुत धन्यवाद